दोस्तों आरबीआई की गाइडलाइंस की वजह से Parag Parikh flexi cap fund अपना अब जो नया इन्वेस्टमेंट है वो फॉरेन इक्विटी में नहीं कर पाता है। तो काफी सारे लोगों का लगातार इस फंड पे मेरे पास सवाल आते हैं। आज इस वीडियो में हम लोग जो इसने लेटेस्ट पोर्टफोलियो इसका अप्रैल 2022 का आया है उसके को देखेंगे देखेंगे कि इसने कितनी ज्यादा चेंजेस अपने पोर्टफोलियो में किए हैं, क्या इसकी इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटेजी में बहुत ज्यादा चेंजेस आए हैं। उसके बाद हम देखेंगे इसकी रिस्क रेशियोज कैसी दिखती हैं और अभी क्या ये फंड अपने बेंचमार्क इंडेक्स को बीट कर पा रहा है या नहीं कर पा रहा है, और एंड में हम बात करेंगे कि क्या मेरे हिसाब से आपको इस फंड में बने रहना चाहिए या नहीं। तो आइए दोस्तों देख लेते हैं ये वीडियो। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने अपना डीमैट अकाउंट नहीं खुलवाया है तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप जाकर खुलवा सकते हैं। अब दोस्तों अभी मैंने यहाँ पर क्या किया, मैंने एक एक्सेल में अप्रैल 2022 का जो अभी लेटेस्ट इसका पोर्टफोलियो आया है उसको डाल लिया और उसके अगेंस्ट मार्च का और फेब का पोर्टफोलियो भी डाल लिया है, ताकि मैं आपको एक्सप्लेन कर पाऊं कि क्या-क्या चेंजेस इसके पोर्टफोलियो में देखने को यहां पर मिल रहे हैं। तो सबसे पहले अगर आप देखेंगे ज्यादा चेंजेस, बहुत ज्यादा चेंजेस इसके पोर्टफोलियो में नहीं देखने को मिल रहे हैं। यहां पर आप देखेंगे बजाज होल्डिंग्स में इसने थोड़ा सा यहां पर शेयर्स को ऐड किया है, 14,000 शेयर्स ऐड किए हैं बस। इसके अलावा जो एक मेजर चेंज यहां पर देखने को मिला है कि इसने इससे पहले मार्च 2022 तक इसके पास HDFC bank के शेयर हुआ करते थे, अभी HDFC bank के इसने सारे शेयर्स बेच दिए हैं और उसकी जगह HDFC limited के शेयर्स इसने ऐड कर लिए हैं। हालांकि HDFC limited अभी आने वाले टाइम में HDFC bank के साथ मर्ज हो जाएगी, तो बहुत ज्यादा फर्क यहां पर नहीं पड़ने वाला। तो अब ये डिसीजन इन्होंने क्यों लिया है, ये इन्होंने अपने फैक्ट शीट में कहीं मेंशन नहीं किया है, ये एक मेजर चेंज है। इसके अलावा आप देखेंगे तो कंपनी धीरे-धीरे फार्मास्यूटिकल सेक्टर में यहां पर एडिशंस करते हुए देखी जा रही है। सिप्ला, जाइडस लाइफ साइंसेज और डॉक्टर रेड्डीज लैब में इसने थोड़ी बहुत यहां पर परचेजेस की हैं। उसके अलावा महाराष्ट्र स्कूटर्स में इसने यहां पर एडिशन किया है। एक नई कंपनी महाराष्ट्र स्कूटर्स लिमिटेड जो एक फाइनेंस इंडस्ट्री से बिलोंग करती है, उसमें इसने 0.09% शेयर्स ऐड किए हैं। तो ये कुछ चेंजेस हैं। तो अगर आप इंडियन कंपनीज को देखेंगे बहुत ज्यादा ड्रास्टिक चेंजेस नहीं देखने को मिल रहे हैं, सिर्फ थोड़ी बहुत परचेजेस यहां पर की है। उसके अलावा एक कंपनी को ऐड किया है, सेलिंग यहां पर देखने को नहीं मिली है। तो अगर आप लोग भी अपना पोर्टफोलियो बनाते हैं, आपको ये चीज याद रखनी है, यहां पर जब इतना बड़ा फंड हाउस सेलिंग नहीं कर रहा है तो आप लोगों को डर के घबराकर मार्केट करेक्शन में बेचने की जरूरत नहीं है। ये भी एक चीज आपको यहां पर समझनी है। तो अगर आप स्ट्रेटेजी वाइज देखेंगे बहुत ज्यादा कोई ऐसा चेंजेस इसने अभी नहीं किए हैं। वहीं अगर आप यहां पर चलेंगे, जो इसकी मेन यहां पर बात आती है फॉरेन सिक्योरिटीज, फॉरेन सिक्योरिटीज में हालांकि ये कोई एडिशन अब नहीं कर पा रहा है। आप यहां पर देखेंगे अल्फाबेट इंक यानी कि Google, Microsoft, Amazon, Meta platform यानी कि फेसबुक, इनमें आप देखेंगे यहां पर अप्रैल और मार्च के शेयर्स सेम हैं।
लेकिन यहाँ पर जो एलोकेशन है वो धीरे धीरे कम हो रही है, क्योंकि ओवरऑल जब नया पैसा कंपनी को मिल रहा है वो पैसा कंपनी इंडियन मार्केट में, इंडियन इक्विटीज में ही इन्वेस्ट कर पा रही है। तो इसलिए यहाँ पर जो धीरे धीरे है वो अपने आप फॉरेन इक्विटीज का जो शेयर है वो कम हो रहा है। अभी आप देखेंगे तो लगभग 25.33% के आसपास इसका शेयर आ चुका है, जो मार्च में 28.74 हुआ करता था और अगर आप फेब में बात करेंगे 28.98 हुआ करता था। तो ये एक थोड़ी नेगेटिव बात कंपनी के लिए हो रही है कि उसमें जो शेयर्स हैं फॉरेन सिक्योरिटीज में वो कम हो रहे हैं। और उससे भी बड़ी नेगेटिव बात क्या है कि अभी अगर आप देखेंगे नैस्डैक 100 यानी कि ये जितनी भी कंपनीज हैं, Meta, Amazon, Microsoft, Alphabet Inc, ये सारी करेक्शन दिखा रही है। और कंपनी इस वक्त जब नैस्डैक 100 लगभग 20-25% डाउन है, उस वक्त अपनी जो स्टॉक है उसको एवरेज नहीं कर पा रही है। ये एक मुझे लगता है एक बिग नेगेटिव अभी इस शेयर के लिए, इस mutual fund के लिए है। अगर हम बात करें और चीजों की तो यहां पर आप देखेंगे debt and money market instrument में लगातार ये अपनी होल्डिंग बढ़ाती हुई आ रही है। 7.63% अब ये कंपनी कैश में रख के बैठी है, यानी कि इस कंपनी को, इस फंड को भी उम्मीद है कि आने वाले टाइम में अच्छी करेक्शन मार्केट में देखने को मिलने वाली है। और जब वो करेक्शन देखने को मिलेगी, जो यहाँ पर कंपनीज इसके पास आएंगी, जो इसको लगेगा ऐड करनी है, उस वक्त ये इसको ऐड करेंगे। इससे पहले 5.11% था, 4.52% था, तो लगभग आप देखेंगे लगातार यहाँ पर कंपनी अपने कैश और कैश इक्विवेलेंट को बढ़ा रही है। अगर हम बुल रन में होते तो ये एक नेगेटिव बात भी हो सकती थी कि कंपनी इतना सारा कैश रख के बैठी है तो इन्वेस्टर्स के लिए नुकसान की बात हो सकती थी। लेकिन अच्छी बात क्या है कि इतना करेक्शन आया है, उस करेक्शन में कंपनी के पास कैश था तो कंपनी ने एक थोड़ा बहुत अपने को डाउनसाइड प्रोटेक्शन यहां पर दे दी अपने आप को कैश में रख के। तो ये भी एक अभी सही बात है। और आने वाले टाइम में अगर कंपनी को एक कोई अच्छी अपॉर्चुनिटीज दिखेगी वहां पर ये पैसा कंपनी डिप्लॉय कर पाएगी। तो अभी अगर आप यहां पर इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटेजी को देखेंगे बहुत ज्यादा चेंजेस नहीं है, अच्छी तरह ये अपनी इंडियन इक्विटीज को और फॉरेन इक्विटीज को अभी भी मैनेज कर पा रही है। हालांकि फॉरेन इक्विटीज अब धीरे धीरे कम हो रही है, जो कि आने वाले टाइम में अगर ये ऐसे ही कम होती रही तो एक कंसर्न की बात हो सकती है। अभी 25% यहां पर फॉरेन इक्विटी है तो बहुत ज्यादा कंसर्न की बात नहीं है। अब आइए दोस्तों चलते हैं और इस फंड की हम और डिटेल्स देखते हैं, देखते हैं इसकी रिस्क रेशियोज कैसी है और इसने अभी रिटर्न्स कैसे दिए, रिसेंट में क्या ये अपने बेंचमार्क को बीट कर पा रहे हैं या नहीं, ये चीज देखनी भी बहुत ज्यादा जरूरी है। अब दोस्तों अगर हम इस फंड की रिस्क रेशियोज पे यहां पर बात करते हैं तो स्टैंडर्ड डेविएशन इसका अभी 18.69 चल रहा है और कैटेगरी एवरेज 19.67 है। वहीं अगर हम शार्प रेशियो की बात करें तो 1.03 चल रही है, कैटेगरी एवरेज शार्प रेशियो 0.6 है। तो स्टैंडर्ड डेविएशन और शार्प रेशियो दोनों के मामले में ये अभी अच्छा दिखता है। स्टैंडर्ड डेविएशन ये दिखाता है कि एक फंड कितना ज्यादा वॉलेटाइल है, तो वॉलेटिलिटी इसकी कम है, स्टैंडर्ड डेविएशन जितना कम होता है उतना अच्छा होता है। शार्प रेशो दिखाता है कि एक फंड कितना बेटर रिस्क एडजस्टेड रिटर्न ले पा रहा है, तो यहां पर शार्प रेशो भी इसकी अच्छी दिखती है। टर्नओवर रेशो इसकी काफी कंसिस्टेंट है, लास्ट मंथ भी 28% के आसपास थी, इस मंथ भी 28% के ही आसपास इसकी यहाँ पर टर्नओवर रेशो दिख रही है। तो कंसिस्टेंसी देखने को मिल रही है, वो हमने इसके पोर्टफोलियो में भी देख लिया कि बहुत ज्यादा चेंजेस ये अपने पोर्टफोलियो में मंथ ऑन मंथ नहीं करता है, तो वही चीज यहाँ पर देखने को मिल रही है कि टर्नओवर रेशो बहुत ज्यादा नहीं है। अब आइए इसकी रिटर्न्स एक बार हम देख लेते हैं। तो अगर हम दस हजार रुपए आपने वन टाइम इन्वेस्ट किए होते छह महीने पहले, तो छह महीने में आपको नेगेटिव रिटर्न्स इसमें देखने को मिली होती, नेगेटिव थर्टीन परसेंट की रिटर्न इसमें आपको छह महीने में देखने को मिली है। एक साल में बात करें तो ट्वेल्व परसेंट की रिटर्न यहां पर अभी भी आपको देखने को मिल रही है। फाइव इयर्स में अगर आप देखेंगे तो एटीन परसेंट की रिटर्न है, और अगर आपने इस फंड की इंसेप्शन में ही पैसे लगा दिए होते दस हजार रुपए, तो वो पैसा इस फंड ने आपका फोर्टी सेवन थाउजेंड कर दिया है। तो लॉन्ग टर्म की रिटर्न्स अभी भी काफी अच्छी दिखती है, फाइव इयर्स और सिंस इंसेप्शन में एटीन परसेंट और नाइनटीन परसेंट की, और ये तब है जब यूएस की मार्केट बीस से पच्चीस परसेंट करेक्शन ऑलरेडी दिखा चुकी है, उस टाइम पर हम बैठकर ये यहां पर देख रहे हैं। तो काफी अच्छी रिटर्न्स अभी भी देखने को मिल रही है। तीन सालों में तेईस परसेंट, दो सालों में सैंतीस परसेंट की रिटर्न वन टाइम इन्वेस्टमेंट में। हालांकि सिक्स मंथ्स में नेगेटिव थर्टीन परसेंट की रिटर्न है, जो कि एक कंसर्न की बात है, लेकिन यहां पर आप देखेंगे कि पूरी स्टॉक मार्केट में ही करेक्शन है, तो यहां पर इस फंड में सिर्फ करेक्शन नहीं आया है। एसआईपी इन्वेस्टमेंट पे बात करें तो यहां पर भी दोस्तों अगर आप देखेंगे, अगर आपने एक साल पहले इस फंड में एसआईपी कराई होती तो अभी आप नेगेटिव रिटर्न्स इस फंड में शायद देख रहे होंगे। एक साल में ट्वेल्व थाउजेंड की आपकी लागत इस फंड ने इलेवन थाउजेंड टू सिक्सटी सेवन के आसपास बना दी है। वहीं पांच सालों में देखेंगे अगर आप तो सिक्सटी थाउजेंड की लागत आपकी इस फंड ने नाइन्टी सेवन थाउजेंड के आसपास बना दी है। तो पांच साल में अभी भी काफी पॉजिटिव रिटर्न्स है, काफी अच्छे रिटर्न्स है। तीन सालों में भी काफी अच्छी रिटर्न है और एक साल में भी अच्छी रिटर्न है। लॉन्ग टर्म में दोस्तों देखिए, अगर फिफ्टीन परसेंट से ज्यादा के रिटर्न कोई फंड आपको दे रहा है तो बहुत ही अच्छी रिटर्न्स आपको वो फंड जनरेट करके दे रहा है। अब दोस्तों जैसे कि हम हमेशा बात करते हैं, किसी भी फंड को अगर आपको जज करना है कि क्या वो फंड सही में अच्छी रिटर्न्स दे रहा है या नहीं दे रहा है, तो ये देखना बहुत जरूरी होता है कि क्या वो अपने बेंचमार्क इंडेक्स को बीट कर पा रहा है या नहीं कर पा रहा है। तो चलते हैं एक बार देखते हैं कि ये फंड क्या शॉर्ट टर्म में और लॉन्ग टर्म में दोनों पीरियड में हम देखेंगे अपने बेंचमार्क को बीट कर पाया या नहीं कर पाया। तो यहां पर दोस्तों हमने सिक्स मंथ से फाइव ईयर तक का डेटा यहां पर लिया है। सिक्स मंथ्स में अगर आप देखेंगे, हमने देखा था नेगेटिव थर्टीन परसेंट की रिटर्न इसने दी थी, इसके बेंचमार्क इंडेक्स ने भी नेगेटिव थर्टीन परसेंट की ही रिटर्न दी है। तो ये अपने बेंचमार्क इंडेक्स जैसी ही रिटर्न यहां पर छह महीने में दे रहा है। तो डाउनसाइड प्रोटेक्शन यहां पर दिखती है, ऐसा नहीं है कि इसकी जो बेंचमार्क इंडेक्स है वो थर्टीन परसेंट गिरा है और ये फंड बीस पच्चीस परसेंट गिरा है, तो वो एक काफी पॉजिटिव बात यहां पर देखने को मिलती है।
एक, दो, तीन और पांच सालों में बाकी अगर आप देखेंगे तो अभी भी ये फंड अपने बेंचमार्क इंडेक्स को बीट कर पा रहा है। तो इस एंगल से काफी यहां पर अच्छी रिटर्न्स दिखती है। One year, two year, three year और फाइव इयर्स में अभी भी ये काफी अच्छी तरह से अपने बेंचमार्क इंडेक्स को बीट करने में सक्सेसफुल हो पा रहा है, डिस्पाइट the fact कि यहां पर ये लोअर लेवल्स पे जो फॉरेन सिक्योरिटीज है उसको ऐड नहीं कर पाया है। तो इंडियन कंपनीज में ये जो वैल्यू इन्वेस्टिंग करता है, वैल्यू ओरिएंटेड कंपनीज को ऐड करता है, उसका फायदा इस वक्त इसको मिल रहा है कि इस फंड का पोर्टफोलियो उतना ज्यादा करेक्ट नहीं हो रहा है जितना बाकी फंड्स हमने देखा। Quant small cap, quant mid cap के बारे में मैंने आपसे बात की थी, जो एक बहुत ड्रास्टिक यहां पर करेक्शन दिखाई है, वो चीजें आपको ऐसे इस फंड में अभी देखने को नहीं मिल रही है। तो एक काफी पॉजिटिव बात है। और दोस्तों काफी सारे लोग पूछते हैं कि ये फंड इतना अच्छा क्यों है, इतना अच्छी परफॉर्मेंस क्यों कर रहा है। तो इसका मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल देता हूं। रिसेंट में आपने देखा पेटीएम का आईपीओ आया था, जोमेटो का आईपीओ आया था, अभी डिलीवरी का आईपीओ आया है, एलआईसी का आईपीओ आया है। बहुत सारे अच्छे बुरे सब म्यूचुअल फंड्स ऐसे कंपनीज में इन्वेस्ट करते हैं, लेकिन आपने कभी किसी भी उसमें parag parikh flexi cap fund का अभी तक नाम नहीं देखा होगा, क्योंकि ये आपके लगाए हुए पैसे की बहुत अच्छे से वैल्यू कर रहा है और समझदारी से सिर्फ वैल्यू ओरिएंटेड कंपनीज में ही आपका पैसा लगा रहा है। इसलिए मुझे ये फंड यहां पर अच्छा लगता है और मुझे लगता है अभी भी ये एक अच्छी इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटेजी फॉलो कर पा रहा है। लोगों को डाउट हो रहा है कि 21,000 करोड़ के आसपास इसका एसेट अंडर मैनेजमेंट हो गया है, लेकिन उन सब के बावजूद भी ये फंड काफी अच्छी रिटर्न्स अभी भी दे पा रहा है। तो मेरे हिसाब से आपको इस फंड में अभी भी बने रहना चाहिए। अभी भी पांच सालों में ये सबसे अच्छी रिटर्न देने वाला फ्लेक्सी कैप फंड चल रहा है। लेकिन दोस्तों जैसे कि मैं आपको हमेशा बोलता हूं, मेरी कोई भी वीडियो किसी भी तरह की इन्वेस्टमेंट की एडवाइस नहीं देती है, तो किसी भी फंड में इन्वेस्ट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर बात करें। वीडियो अच्छी लगी हो, हेल्पफुल लगी हो तो इसे लाइक और शेयर भी करना ना भूलें। मेरी तरफ से बस इतना ही दोस्तों, धन्यवाद।